Hi everyone, class eight math NCERT exercise 2.4 का थर्ड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और समझते हैं। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पे आपके सारे एक्सरसाइज के सॉल्यूशन मिल जाएंगे और सॉल्यूशन कराए जाएंगे। तो चलिए हम क्वेश्चन समझते हैं। देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि sum of the digit of a two digit number is nine, यानी कि कोई दो डिजिट वाला नंबर दिया हुआ है, जैसे कि ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, इस तरह के दो डिजिट वाला नंबर दिया हुआ है। उन दोनों डिजिट के नंबर को जब आपस में हम सम करते हैं तो नाइन आता है। तो when we interchange the digit it is found that the resulting new number is greater than the original number by 27। और जब हम उन दोनों डिजिट के नंबर्स को आपस में इंटरचेंज करते हैं, यानी कि बदलते हैं, एक दूसरे का स्थान पर रखते हैं, तो क्या होता है, जो नया नंबर आता है वो 27 अधिक आता है। तो what is the two digit number, तो जो हमारा दो डिजिट वाला नंबर है वो पूछ रहा है। तो सपोज यहाँ पे देखिए, हम यहाँ पे के लिए एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे 27 लेते हैं। अब देखिए टू और सेवन है यहाँ पे, तो टू सेवन को जब हम आपस में ऐड करेंगे तो ऐड करने पर क्या आ रहा है, ऐड करने पर क्या आ रहा है, तो नाइन आ रहा है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ ना, sum of the digit of a two digit number is nine, यानी कि दो डिजिट वाले नंबर को जब हम आपस में ऐड करते हैं तो नाइन आता है। अब देखिए जब हम इन दोनों को इंटरचेंज करेंगे, एक दूसरे का स्थान पर रखेंगे, तो यहाँ पे टू की जगह सेवन होगा और सेवन की जगह टू हो जाएगा, तो सेवेंटी टू आ गया। अब देखिए जब इस सेवेंटी टू जब आ रहा है तो सेवेंटी टू में से जब हम ट्वेंटी सेवन घटाएंगे, ट्वेंटी सेवन घटाएंगे तो फोर्टी फाइव आएगा। समझ में आ रहा है? यानी कि इंटरचेंज करने पर ट्वेंटी सेवन को सेवेंटी टू में यहाँ पे इंटरचेंज करने पे डिजिट जो उन दोनों का डिफरेंस आ रहा है वो क्या आ रहा है, फोर्टी फाइव आ रहा है। इतना आपको समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ पर टू और सेवन दिया हुआ है, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको यूनिट डिजिट बोलेंगे, यानी कि वन प्लेस पे, यानी कि पहले प्लेस पे यूनिट डिजिट हुआ और ये सेकेंड प्लेस कितने पे है, टेंथ प्लेस पे है। जब हम इस ट्वेंटी सेवन को लिखते हैं, देखिए इसमें कन्फ्यूजन ज़्यादा ज़्यादा होता है बच्चों को। देखिए यहाँ पे ट्वेंटी सेवन दिया हुआ है तो ये तो यूनिट डिजिट हो गया सेवन और ये टू हो गया वो टेंथ प्लेस पे है, तो यानी कि हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ten into two plus seven, तभी भी ये इस इक्वल टू कितना हो गया, टेन इंटू ट्वेंटी और प्लस सेवन, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन कैसे समझते हैं ये आप ध्यान में रखिएगा। अब चलिए क्वेश्चन सॉल्व कर देते हैं। यहाँ पे देखिए दोनों डिजिट का जो नंबर्स का जो सम है वो नाइन है, तो हम वन प्लेस पे मान लेते हैं क्या है, एक्स है। Let let digit at ones place, यानी कि पहले नंबर पे जहाँ पे यहाँ पे ये यूनिट डिजिट है तो वहाँ पे हम मान लेते हैं कि एक्स है, क्योंकि वो हमें नंबर पता नहीं है। अब दोनों का जो सम आ रहा है, यानी कि दोनों डिजिट का जो सम आ रहा है वो नाइन है, तो सेकेंड जो सेकेंड वाले नंबर पे होगा, जैसे कि यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है, इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन आ रहा है। और जब हम यूनिट डिजिट वाला यानी कि नाइन माइनस सेवन, जब यूनिट डिजिट वाला नंबर घटा देंगे, नाइन माइनस सेवन कर देंगे, तो सेकेंड वाला नंबर हमें मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा। तो वही काम करेंगे। देखिए यहाँ पे then Second number is equal to क्या हो जाएगा, नाइन माइनस एक्स हो जाएगा सेकेंड डिजिट। अब देखिए नाउ जो हमारा होल नंबर आएगा, जो हमारा पूरा नंबर आ रहा है वो ten into nine minus x plus x लिख सकते हैं। ये हमारा ओरिजिनल नंबर हो गया जो हमने सोचा है। अब आप सोचेंगे ये ten into nine minus x plus x क्यों लिखा है, तो सेम यहाँ पे देखिए यही प्रोसीजर अभी मैंने बताया था कि हम इसको जब ट्वेंटी सेवन लिखेंगे तो टेन इंटू टू लिखेंगे प्लस सेवन लिखेंगे। यदि हम टू प्लस सेवन लिखते हैं, सिर्फ यहाँ पे टू प्लस सेवन लिख देंगे तो क्या हो जाएगा, टू सेवन कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। तो ये वापस से ये नहीं मिल रहा है तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इसलिए जब भी टेंस प्लेस पे होता है, यानी कि जब यहाँ पे दूसरे नंबर पे होता है तो हमें उसे टेन से मल्टीप्लाई करना होता है। और ये से यहाँ पर है same ten into nine minus x, यानी कि जो हमारा सेकेंड वाला डिजिट आएगा वो नाइन माइनस एक्स है ना। यहाँ पे देखिए टेन हो गया और ये नाइन माइनस एक्स यानी कि सेकेंड वाले नंबर को दिखा रहा है, सेकेंड वाले नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये प्लस एक्स यानी कि यूनिट डिजिट है। तो हमारे ये ओरिजिनल नंबर का इक्वेशन हो गया। अब जब हम इसको इंटरचेंज करेंगे, after interchanging, when when we interchange interchange the digit, जब हम डिजिट को आपस में क्या करते हैं, जब इंटरचेंज करते हैं द नंबर will be, यानी कि जब हम डिजिट को इंटरचेंज करेंगे तो नंबर will be क्या हो जाएगा, टेन, और यहाँ पे नाइन माइनस एक्स है, ये तो सेकेंड डिजिट है, तो ये एक्स को हम इधर ला देंगे तो, और नाइन माइनस एक्स को जब हम इधर ला देंगे तो डिजिट इंटरचेंज हो जाएगा। समझ में आ रहा है? जैसे कि यहाँ पे टू सेवन है और इसको हम इधर ला ला लेते हैं और इसको इधर लेकर आते हैं तो क्या हो जाएगा, डिजिट चेंज हो गया। जैसे कि यहाँ पे नाइन माइनस एक्स है, जब हम इसको इधर लेके जाएंगे और एक्स इधर लेके जाएंगे तो डिजिट क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे ten into two plus seven है, जब से, जब यहाँ पे टू की जगह सेवन और सेवन की जगह हम टू लिख दें तो डिजिट इंटरचेंज हो जाएगा। वैसे ही यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स इधर आ जाएगा तो टेन एक्स और प्लस यहाँ पे नाइन इधर चेंज कर देंगे तो नाइन माइनस एक्स हो गया। तो ये आप लिख लीजिएगा, सारे के सारे लिखना इंपॉर्टेंट है। अब देखिए नाउ अब क्या होगा, यहाँ पे हम ओरिजिनल नंबर लिखते हैं, ओरिजिनल नंबर हो गया और यहाँ पे क्या हो गया, रिवर्स नंबर हो गया। सपोज हम लिख लेते हैं। अब एक बात बात का ध्यान रखना है, दोनों नंबर, दोनों ओरिजिनल नंबर और रिवर्स नंबर को दोनों को हमें क्या करना है, इक्वल करना है। ओरिजिनल नंबर हमारा क्या हो गया, टेन नाइन माइनस एक्स, यहाँ पे ये ओरिजिनल नंबर है, ये हमने और प्लस एक्स, ये हमारा ओरिजिनल नंबर हो गया। और रिवर्स वाला नंबर क्या हो गया, ten x plus nine minus x, तो ये हमारा रिवर्स वाला नंबर हो गया। आफ्टर इंटरचेंजिंग द डिजिट, यानी कि जब हम डिजिट को जब इंटरचेंज कर रहे हैं तो जो न्यू नंबर आ रहा है वो कितना आ रहा है, वो 27 अधिक आ रहा है। जैसे कि यहाँ पे 27 है और यहाँ पे 72 है, इन दोनों का जब हम डिजिट इंटरचेंज करते हैं तो 45 डिफरेंस आ रहा है, 45 अधिक आ रहा है। उसी तरीके से जब हम डिजिट को इंटरचेंज करेंगे तो कितना आ रहा है, 27 अधिक आ रहा है। तो रिवर्स नंबर क्या है, वो 27 अधिक है। तो यदि हम रिवर्स नंबर में से यहाँ पे 27 घटा दें तो ये ओरिजिनल नंबर के इक्वल हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। या फिर या, या तो यहाँ पर आप माइनस ट्वेंटी सेवन कीजिए या, या तो ओरिजिनल नंबर में ट्वेंटी सेवन प्लस कर दीजिए तो भी क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप समझिए, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है और यहाँ पे सेवेंटी टू है। अब सेवेंटी टू यहाँ पे दिया हुआ है, सेवेंटी टू फोर्टी फाइव अधिक है, तो या तो सेवेंटी टू में से फोर्टी फाइव जब हम यहाँ पे घटा देंगे तो भी ट्वेंटी सेवन के इक्वल हो जाएगा, या फिर ट्वेंटी सेवन में हम फोर्टी फाइव ऐड कर दें तो भी सेवेंटी टू के इक्वल हो जाएगा। तो वैसे ही यहाँ पे रिवर्स नंबर है, जब इसमें हम ट्वेंटी सेवन घटा देंगे या फिर ओरिजिनल नंबर में ट्वेंटी सेवन जोड़ देंगे तो भी दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाएगा। अब देखिए इक्वेशन हम यहाँ पे देखिए ट्वेंटी सेवन हो गया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और x का जो वैल्यू आएगा वो ओरिजिनल नंबर में पुट कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे टेन इंटू नाइन, यहाँ पे नाइन्टी हो गया, टेन और माइनस एक्स में आपस में क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा माइनस टेन एक्स और यहाँ पे एक्स और यहाँ पे टेन एक्स हो गया, यहाँ पे नाइन माइनस एक्स और माइनस ट्वेंटी सेवन। समझ में आ रहा है आपको? अब देखिए नाइन्टी है और यहाँ पे माइनस टेन एक्स और यहाँ पे प्लस एक्स, नाइन्टी ऐसे ही रहेगा, माइनस टेन एक्स में से प्लस एक्स गया कितना हो जाएगा माइनस नाइन एक्स। अब यहाँ पे टेन एक्स, यहाँ पे plus nine minus x minus twenty seven हो गया, इसको ऐसे ही लिख लेते हैं। अब दूसरे वालों के क्या करते हैं, यहाँ पे टेन एक्स और यहाँ पे माइनस ट्वेंटी सेवन है और यहाँ पे प्लस नाइन है, तो माइनस ट्वेंटी सेवन में से प्लस नाइन गया तो माइनस वाला साइन कंसीडर करेंगे, ये अधिक है तो क्या हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन में से नाइन गया कितना हो जाएगा एटीन हो जाएगा और यहाँ पे माइनस एक्स हो जाएगा। Ninety minus nine x is equal to ten x में से माइनस एक्स गया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन एक्स और माइनस एटीन हो जाएगा। अब नाइन एक्स है, नाइन एक्स को इधर लेकर आते हैं तो यहाँ पे माइनस नाइन एक्स ऐसे ही रहेगा और ये नाइन्टी है, नाइन्टी को इक्वल के इस साइड लेके जाते हैं, यहाँ पे ये प्लस वाला इधर आएगा तो माइनस में यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे माइनस नाइन्टी और माइनस एटीन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे प्लस में इक्वल के इस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस में हो जाएगा। या देखिए माइनस नाइन एक्स और माइनस नाइन एक्स दोनों आपस में ऐड होंगे तो कितने हो जाएंगे एटीन एक्स, और ये दोनों आपस में ऐड हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा माइनस वन हंड्रेड एट। अब देखिए एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई में है तो इधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड में हो जाएगा, तो यहाँ पे minus one hundred eight by minus eighteen, तो माइनस से माइनस क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए कितने बार में कट करते हैं, नाइन से कट करते हैं तो नाइन टू जा कितना हो गया एटीन हो गया, और नाइन वन जा नाइन और नाइन टू जा एटीन, फिर तो टू से कितने बार में गए सिक्स बार में गया, तो एक्स इज इक्वल टू जो हमारा वैल्यू आया वो कि, कितना हो गया सिक्स हो गया। अब देखिए x is equal to six है, अब सिक्स का जो वैल्यू है यहाँ पे हम ओरिजिनल नंबर में यहाँ पे रख दें तो क्या हो जाएगा हमारा ओरिजिनल नंबर मिल जाएगा। तो चलिए हम रख के देखते हैं, यहाँ पे देखिए now original number will be, now original number will be, आप लिख लेना अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन नाइन एक्स की जगह यहाँ पे नाइन माइनस एक्स है, यहाँ पे एक्स का वैल्यू सिक्स आ गया, तो नाइन माइनस एक्स का वैल्यू हमने हमने क्या कर दिया, सिक्स लिख दिया, और प्लस यहाँ पे एक्स की जगह फिर से सिक्स ही लिख दिया। समझ में आ रहा है। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं, टेन इंटू नाइन नाइन्टी हो जाएगा और इसको माइनस सिक्सटी और यहाँ पे प्लस सिक्स हो जाएगा। देखिए नाइन्टी में से सिक्सटी गया, क्या हो जाएगा थर्टी और यहाँ पे प्लस सिक्स। टोटल नंबर जो हमारा ओरिजिनल नंबर आ रहा है वो कितना हो गया थर्टी सिक्स। यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। अब देखिए थर्टी सिक्स तो हमारा आंसर हो गया। थर्टी सिक्स को जब हम डिजिट इंटरचेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्सटी थ्री हो जाएगा। अब सिक्सटी थ्री में से थर्टी सिक्स घटाएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। समझ में आ रहा है। तो ये आपको लिखना नहीं है समझाने के लिए। तो थर्टी सिक्स हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो फ्रेंड्स इसी के साथ यह वीडियो समाप्त होता है। यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए हमारे नेक्स्ट वीडियो अपडेट के लिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन यदि आप देखना चाहते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ से आप क्लिक करके नेक्स्ट क्वेश्चन को देख सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में।